हालो फ्रेंट्स मैं त्रिप्ती मेरे किचिन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे कोल्ड कॉफी तो आज मैं बिल्कुल कैफे स्टाइल जागदार कॉफी घर पर बना के तयार करूंगी तो आईए फ्रेंट्स इसको बना कर तयार कर लेते हैं इसके लिए मैंने कुछ ग मैं झाल दीखें पहले दीखेंगे दीखेंग है इस step देखने में प्लिश क्या allen हुआ योखेंगे झाल गलास में पेए मैं आपने और ने सब्ससे पहले हम बनाएंगे रैगूलर कोफी पर गलास कोटोफी कुनन में मैं जाया हुअ मैं ने तो इस cold coffee को बनाने के लिए मैंने ये cup लिया है, आप कोई भी बरतन ले लिजे, उसमें डाल दीजे, दो चम्मच कॉफी लिया है, तो मैंने इसमें दो छूटे चम्मच कॉफी डाली है, साथ में इसमें दो बड़े चम्मच चीनी डाल देंगे, चीनी आप अपने टेस्ट के अंदर डालेंगे गरम पानी तो मैं इसमें दो बड़े चम्मच गरम पानी डाल रहे हूं, गरम पानी डालने से कॉफी और चीनी अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाएंगे, क्योंकि जब हम डायरेक्ट चीनी या कॉफी डालते हैं, तो उसके दाने कई बार दूद में तो इसलिए इस तरीके से अगर हम मिक्सर बना लेंगे, तो कॉफी बनाने में बहुत जादा आसानी होगी, तो हमें इसे तब तक मिक्स करना है, जब तक कि चीनी पूरी तरीके से इसके अंदर घुल चुकी है, तो अब हम इसे ठंडा कर लेंगे, क्योंकि हमने इसमें गरम पानी डाला था, इसलिए ठंडा करना जरूरी है, तो मैंने ये ब्लेंडिंग जाड लिया है, और अब मैं इसके अंतर डाल रही हूँ, एक कप दूद, दूद मैं इसमें फुल फैट दूद डाल रही हूँ, और साथ में जो दूद होना चाहिए, वो बिल्कुल ठंडा होन पाना चाहिए, और अब हम डालेंगे मिल्क पॉरडर, तो मैं इसमें एक बड़ा चमच मिल्क पॉरडर डाल रही हूँ, वो काफी क्रीमी बनेगी, शाथ में डाल देंगे, कॉफी वाला मिक्षर जो पहले से बना के रखा था, और अब हम इसके अंदर डालेंगे, आइस क् फीट पर इसे एक मिनट के लिए ब्लेंड करना है तो मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है अब आप देख सकते हैं कितनी जागदार कॉफी बनी है और अब हम ग्लास में इसे डालेंगे कोल कॉफी डालने के बाद नीचे जो जाग बच जाता है वो हम इसके उपर इस तरीके से स्पून से डाल देंगे और अब मैं डाल रही हूँ इसके उपर melted vanilla ice cream vanilla ice cream थोड़ी सी melt हो गई थी तो मैं इस तरीके से spoon से डाल रही हूँ आप चाहे तो इसके उपर fresh cream भी डाल सकते हैं साथ में मैं इसके उपर डाल रही हूँ chocolate syrup और अब मैं last में इसके उपर डाल दूँगी chocolate shavings इसकी जगा आप cocoa powder भी डाल सकते हैं या फिर chocolate powder भी डाल सकते हैं तो हमारी cafe style regular cold coffee बनकर तयार है और अब हम बनाएंगे ice cream cold coffee इसके लिए मैंने cup लिया है और इसमें मैं दो छोटे चमच instant coffee डाल रही हूँ और साथ में डाल देंगे दो चमच चीनी और फिर डाल देंगे इसके अंदर गरम पानी तो दो चमच हमने coffee लिये दो चमच चीनी और दो चमच ही हमने इसमें गरम पानी लिया है और फिर इन सबी चीजों को अच्छे से mix कर लेंगे तब तक mix करना है जब तक की चीनी पूरी तरीके से घुल न जाए और अब हम इसे ठंडा कर लेंगे तो अब मैंने लिया है blending jar इसके अंदर ice cream cold coffee बना रहे हैं इसलिए मैंने इसके लिए vanilla ice cream लिये हैं तो हम इसके अंदर 2 scoop vanilla ice cream डाल देंगे और vanilla ice cream डालने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे ice cubes तो मैं इसके अंदर 4 ice cubes डाल रही हूँ और अब हम इसके अंदर दूट डालेंगे जैसा कि मैंने पहले बताया था कि दूट बिल्कुल ठंडा होना चाहिए तो मैं इसमें 1 cup full fat दूट डाल रही हूँ और दूट डालने के बाद अब हम इसके अंदर डाल देंगे कॉफी वाला मिक्षर जो हमने पहले से बना के रखा था और अब हम इसे ब्लेंड करेंगे तो हमें इसे हाई स्पीड पर ब्लेंड करना है एक मिनट के लिए तो मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है, हमाई जो ये वाली कॉफी हो बहुत ज़्यादा क्रीमी बनी है, क्योंकि हमने इसमें आईस्क्रीम डाली है और अब हम इसे ग्लास में डाल का सर्फ करेंगे कॉफी डालने के बाद इसके उपर हम डाल देंगे थोड़ी सी वैनिला आईस्क्रीम तो मैं चम्मस से डाल रही हूँ तो इस तरीके से हम डाल देंगे, अगर आपको आईस्क्रीम ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा मातरा में भी इसके उपर डाल सकते हैं साथ में मैं उपर से डाल दूँगी कुछ चॉक्लेट शेविंग्स तो हमारी आइस्क्रीम कोल कॉफी बनकर तयार है और अब हम बनाएंगे ओरियो कोल कॉफी जो की बच्चों को सभी को बहुत पसंद होती है इसके लिए भी हम एक कप यह बोल ले लेंगे उसमें डाल देंगे दो चोटे चमच इंस्टेंट कॉफी साथ में दो बड़े चमच चीनी डालेंगे और दो बड़े चमच इसके अंदर गरम पानी डाल देंगे गरम पानी डालने के बाद चीनी और कॉफी को इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तब तक mix करना है जब तक कि चीनी पूरी तरीके से इसके अंदर घूलना जाए और अब मैंने यह blending चाड लिया है इसके अंदर में डाल रही हूं एक कप chilled milk हमें full fat milk लेना है और बिल्कुल थंडा दूद लेना है साथ में इसमें एक बड़े चमच milk powder डाल रही हूँ milk powder ना हो तो भी आप Oreo coffee बना सकते हैं और साथ में जो coffee वाला mixture है वो हम इसके अंदर डाल देंगे और अब मैं इसके अंदर Oreo biscuits डाल रही हूँ तो मैं इसमें 4 Oreo biscuits डाल रही हूँ एक कप दूद में 4 Oreo biscuits काफी होते हैं और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक स्कूफ vanilla ice cream आप इसकी जगा चॉकलेट ice cream भी डाल सकते हैं ice cream डालने से जो हमारी cold coffee है वो बहुत जादा creamy बनेगी पर आपके पास नहीं हो तो भी आप Oreo cold coffee बना कर तयार कर सकते हैं आपको Oreo biscuits चाहिए और milk जो है हमारा बहुत ठंडा होना चाहिए तो मैंने इसे blend कर लिया है blend करने के बाद अब हम इसे glass में serve करेंगे और उपर से जाग डाल देंगे जो की जार की नीचे रह जाता है तो इस तरीके से उपर से डाल देंगे और अब मैं डाल रहे हूँ इसके उपर आइसक्रीम तो मैं वनीला आइसक्रीम डाल रहे हूँ आप चाहिए तो इसके उपर चॉकलेट आइसक्रीम भी डाल सकते हैं या फिर आप चॉकलेट के शेविंग्स डाल सकते हैं या फिर ओरियो को क्रश करके डाल दीजे तो अब मैं लास में इसके ओपर डाल दूँगी चॉक्रिट सिरप और साथ में लगा देंगे एक ओरियो बिस्किट तो फ्रेंड्स हमारी तीनों तरीके की कॉफी बनकर तयार है तीनों ही पीने में बहुत अच्छी लगती है एक पाई इस रेसिपी को घर पर जरूर ठ्राय करें और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले और बैल आइकोन पर भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे